नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो हमारी एनसीईआरटी की सीरीज चल रही है उसमें क्लास सिक्स हिस्ट्री की एनसीईआरटी का अध्याय नंबर छः, ठीक है, जो हमारा है नए प्रश्न नए विचार। और दोस्तों, अगर आप इस सीरीज को देखना चाहते हैं तो ये मैंने ऑलरेडी इसके पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। इसके साथ मैं NCERT CLASS 6 की ज्योग्राफी का भी सीरीज यहाँ पर चला रहा हूँ, तो आप उसको भी देख सकते हैं। और अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें आपका जीएस और जीके से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उन सभी के लिए एनसीईआरटी सीरीज बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। तो कहानी स्टार्ट होती है यहाँ पर बुद्ध की कहानी से। देखते हैं, बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था। उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। तो यहाँ पर बात की जा रही है उनके जन्म की, तो उनका जन्म जो है वो 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। जैसा कि तुमने अध्याय पाँच में पढ़ा, महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत ही शक्तिशाली हो गए थे। जो मैंने अध्याय पाँच में आपको बताया था कि मगध एक महाजनपद यहाँ पर बनकर उभर रहा था, जिसमें बहुत सारे शक्तिशाली राजा हुए थे, जिसके कि राजा बिंदुसार और अजातशत्रु जैसे राजा जिस जो है महाजनपद में हुआ करते थे। तो उस समय की यहाँ पर ये बात चल रही है। और उसी समय कुछ ऐसे भी राज्य थे जैसे कि वज्ज, जिसमें छोटे छोटे गढ़ और संघ हुआ करते थे, और वो गढ़ और संघ का कोई स्पेशल राजा नहीं हुआ करता था। वो गढ़ और संघ सभी अपने आप में राजा हुआ करते थे। और जब युद्ध या ऐसी स्थितियाँ आती थी तो सभी लोग आपस में मिलकर बात करते थे और उसे आपस में निपटने की कोशिश करते थे। तो वही चीज़ यहाँ पर हम देखेंगे। तो लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। जैसा कि अध्याय पाँच में आपने पढ़ा, महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत ही शक्तिशाली हो गए थे। हजारों सालों के बाद फिर से नगर उभर रहे थे। गाँव के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। बुद्ध क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। तो दोस्तों यहाँ पर आप जान सकते हैं कि जो बुद्ध थे ये एक क्षत्रिय थे और शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। जैसा कि मैंने बताया कि जो वज्जी उस समय का था उसमें छोटे छोटे गण और संघ हुआ करते थे, तो उन्हीं में से एक गण से संबंधित थे भगवान बुद्ध, जो शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। युवा अवस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अंततः ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्हें उन्होंने स्वयं की स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया यानी कि बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। तो दोस्तों उन्होंने कहाँ पर तपस्या की थी? ये बोध गया बिहार में तपस्या की थी, एक पीपल के पेड़ के नीचे, ठीक है। अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट गए सारनाथ, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। तो दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि भगवान बुद्ध ने अपने पहले उपदेश कहाँ पर दिए थे? तो सारनाथ में भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करते और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। तो उनकी कुशीनारा में उनकी मृत्यु हुई थी और वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। आगे बढ़ते हैं। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है। तो दोस्तों ये किसकी शिक्षा थी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं जो कभी पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है। ये भगवान बुद्ध की शिक्षाएं थी। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते एवं अधिक अथवा अन्य वस्तुओं को पाने की इच्छा करते हैं। बुद्ध ने इस लिप्सा को तृष्णा का नाम दिया है, ठीक है।
बुद्ध ने शिक्षा की, शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम लोग ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। ठीक है, उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्य के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम, चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन का भी प्रभावित करते, प्रभावित करते हैं। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की प्राकृत भाषा में दी। तो दोस्तों यहाँ पर क्या थी, उस समय जनसाधारण की भाषा प्राकृत हुआ करती थी। तो भगवान बुद्ध ने जो अपनी शिक्षाएं थी वो उन्होंने प्राकृत भाषा में दी थी। क्वेश्चन आपका यहाँ पर बनता है कि भगवान बुद्ध ने जो अपनी शिक्षाएं हैं वो किस भाषा में दी थी, तो उन्होंने हमेशा प्राकृत भाषा में जो है अपनी शिक्षाएं दी थी। ठीक है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक स्तूप दिख रहा है आपको। तो ये स्तूप के बारे में जान लेते हैं क्या है। इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश दिया था। इसी घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण किया गया। ठीक है, इस स्तूप के बारे में अधिक और आगे हम लोग आगे के अध्याय में यहाँ पर पढ़ेंगे। ठीक है, बुद्ध ने कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि यह उनका उपदेश है, बल्कि वे उसे अपने विवेक से मापें। आओ देखें उन्होंने ऐसा किस प्रकार किया। किसा गोमती की कहानी, तो जान लेते हैं यहाँ पर भगवान बुद्ध से संबंधित किसा गोमती की कहानी क्या थी। यह बुद्ध के विषय में एक प्रसिद्ध कहानी है। एक समय की बात है कि किसा गोमती नामक एक स्त्री का पुत्र मर गया। इस बात से वह बहुत ज़्यादा दुखी हुई। वह अपने बच्चों को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज ला कर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। किसा गोमती बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज के लिए जाने लगी तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, यह बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहां किसी की मृत्यु न हुई हो। किसा गोमती एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वहां जहां भी गई उससे पाया कि हर घर में किसी न किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा या दादी की मृत्यु हो गई थी। तो ये दोस्तों यहाँ पर कहानी से संबंधित है। आगे हम आ जाते हैं उपनिषद के बारे में जानकारी लेते हैं। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे, यानी कि बुद्ध अपनी शिक्षाओं का प्रचार कर रहे थे, उसी समय या उससे ही उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ तो ऐसा है जो कि स्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा या ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया। वे मानते थे कि अंततः आत्मा तथा ब्रह्म ही एक है। ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो जो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है ये होता है गुरु के समीप बैठना। ठीक है, ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। अब देख लेते हैं भारतीय दर्शन की छह पद्धति कौन कौन सी हैं। ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। ये वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्ण मीमांसा और वेदांत तथा उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। वेदांत या उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। उत्तर मीमांसा को हम बोल देते हैं वेदांत। दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रमशः ऋषि कणाद, गौतम, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और व्यास द्वारा की गई है, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्स मूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचार विचारकों के योगदान से हुआ है। यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की इनकी समझ आधारभूत तालमेल दिखता है। सत्य की जो इनकी समझ है उसमें क्या है, आधारभूत तालमेल दिखता है। आगे बढ़ते हैं, भग बुद्धिमान भिखारी, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक प्रसिद्ध उपनिषद की एक कहानी का पर आधारित है। दोस्तों अभी आपने भगवान बुद्ध की किसा गोमती की स्टोरी सुनी। अब इसमें उपनिषद के बारे से, उपनिषद से संबंधित एक कहानी यहाँ पर दी गई है। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक प्रसिद्ध उपनिषद की एक कहानी पर आधारित है। सौनक व अभिप्रता अभिप्रतारिण नामक दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना करते थे। एक बार ज्यों ही वह भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। सौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वजन आप किसकी उपासना करते हैं? अभिप्रतारी ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की। ओह, इसका मतलब आप यह जानते हैं कि यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है? ऋषि ने कहा, हाँ, हम यह जानते हैं। भिखारी ने पूछा, अगर यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है। मैं कौन हूँ? मैं इस विश्व का ही तो एक भाग हूँ। तुम सत्य बोल रहे हो युवा ब्राह्मण। इसी लिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। भिखारी की बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उसे भोजन दे दिया। तो ये कहानी आपकी छांदोग्य उपनिषद से ली गई है। ठीक है, इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः पुरुष ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों को भी उल्लेख मिलता है। विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करते थे। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत ही कम हिस्सा लेते थे। इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जाबाल का है। सत्यकाम जाबाल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र इच्छा जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया तथा वह अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गए। उपनिषदों में उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जिनके बारे में हम क्लास सिक्स सेवेंथ में पढ़ेंगे। अब व्याकरणविद पाणिनि के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में एक थे पाणिनि। इन्होंने संस्कृत भाषा की व्याकरण की रचना की। तो ध्यान में रखिएगा कि जो पाणिनि थे इन्होंने संस्कृत की व्याकरण की रचना की थी। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। इसका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के लिए लघु सूत्रों लगभग तीन हजार के रूप में लिखे।
अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा, अभी हमने बौद्ध धर्म के बारे में जाना, उपनिषदों के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त की, अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा जैन धर्म के बारे में। इसी युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के चौबीसवें व अंतिम तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह वज्र संघ के, मैंने बताया कि वज्र में संघगढ़ ऐसे राज हुआ करते थे, तो ये वज्र के जो संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इस संघ के विषय में हम अध्याय पाँच में पढ़ चुके हैं। तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन व एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्होंने अहिंसा के नियमों को कड़ाई से पालन करना चाहिए, अर्थात किसी भी जीव को तो नष्ट न कर, किसी भी जीव को न तो नष्ट कर देना चाहिए और न ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था, सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है। महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत में दी थी, यानी कि महावीर ने भी अपनी शिक्षा प्राकृत में दी थी और भगवान बुद्ध ने भी अपनी शिक्षाएं प्राकृत में दी थी। यही कारण है कि जन साधारण भी उनके साथ तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाओं को समझ सके। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन के आधार, प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही उनके अलग अलग नाम थे। जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकृत मागधी कहलाती है, ठीक है, तो मागधी भी कैसी है, एक प्राकृत है, भाषा है, ठीक है। जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था तथा चोरी न करने की उन्हें सख्त हिदायत दी जाती थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत ही कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्षु भिक्षुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म भारत उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में ही रहीं। वर्तमान वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की जो शिक्षाएं हैं लगभग 1500 वर्ष पूर्व गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जैन शब्द का होता है जिम शब्द से निकला है, इसका अर्थ होता है विजेता। महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग इसीलिए हुआ है। ठीक है, अब हम आ जाते हैं संघ। महावीर तथा बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया, ठीक है, जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकें। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग अलग व्यवस्था थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश लेने के लिए बच्चों को अपने माता पिता से, दासों को अपने स्वामी से, राजा के यहाँ काम करने वाले लोगों को राजा से तथा कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी पड़ती थी।
एक स्त्री को इसके लिए अपने पति से अनुमति लेनी होती थी। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान में बिताते थे और दिन के एक निश्चित समय वह शहर तथा गाँव में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्षु या भिक्षुणी, साधु या भिखारी के लिए प्राकृत शब्द का जो ये बोलता है शब्द, मतलब साधु या भिखारी, भिक्षु या भिक्षुणी, ये प्राकृत शब्द में भिक्षु या भिक्षुणी कहा गया है। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और एक और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह को किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्रायः बैठकें भी किया करते थे। संघ में प्रवेश लेने वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाएँ तथा दास शामिल थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा तथा कुछ लोगों ने संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की रचना की। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये गुफाएँ देख सकते हैं, ये जो इसमें दिखाई गई हैं। तो इसमें क्या है, ये पहाड़ी को काटकर बनाई गई एक गुफा या काले कार्ले वर्त, वर्तमान महाराष्ट्र में स्थित एक गुफा है। भिक्षु भिक्षुणी इन शरण स्थलों में रहकर ध्यान किया करते थे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। अब हम देख लेते हैं कि जो विहार की हम बात करते हैं, बौद्ध विहार और इस तरह से, तो ये क्या चीज़ हुआ करती थी। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान पर उपदेश देते हुए घुमा करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर ही निवास करते थे। ऐसे समय वे अपने अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनवाई गई अस्थायी निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षु भिक्षुणी ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक स्थायी शरणस्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया। तब कई शरणस्थल बनाए गए जिन्हें विहार कहा गया। आरंभिक विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग किया गया। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए, तो वही चीज़ यहाँ पर विहार है जिसमें क्या करते थे, भिक्षु और भिक्षुणी स्थायी निवास किया करते थे। एक बौद्ध ग्रंथ से ज्ञात होता है, जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग अलग पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं को जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। तो दोस्तों, वो जो विहार बनाए जाते थे तो वो क्या कैसे बनाए जाते थे, वो प्रायः क्या होते थे कि जो धनी व्यापारी हुआ करते थे, राजा यथा कोई भूस्वामी हुआ करते थे, जो क्या करते थे, भूमि को दान दे दिया करते थे, वहीं पर ये विहार बनाए जाते थे बौद्ध भिक्षुओं के रहने के लिए। स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे। मतलब वहाँ के जो स्थानीय लोग हुआ करते थे वो भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र और दवाइयों का इंतजाम किया करते थे, जिसके बदले ये भिक्षु और भिक्षुणी लोगों को शिक्षा देते थे। और जिसके बदले क्या होता था, उन आम जनता को, उन स्थायी निवासियों को जो ये भिक्षु भिक्षुणी हुआ करते थे, ये उनको शिक्षाएँ दिया करते थे, अच्छी शिक्षाएँ दिया करते थे। आगे आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैल गया, जिसके बारे में हम अध्याय नौ में पढ़ेंगे। अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा आश्रम व्यवस्था को देख लेते हैं, क्योंकि आश्रम व्यवस्था ये हमारे वैदिक धर्म से संबंधित है। जैन तथा बौद्ध धर्म जिसमें लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया। यह यहाँ आश्रम शब्द का तात्पर्य लोगों द्वारा रहने तथा ध्यान करने के लिए प्रयोग में आने वाले स्थान से नहीं, बल्कि इसका तात्पर्य जीवन के एक चरण से है।
ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास नामक चार आश्रमों की व्यवस्था की गई। यानी हमारे जो वैदिक धर्म है इसमें कितने आश्रम हैं? सबसे पहला हो जाता है आपका ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ और फिर संन्यास। इस तरह के चार आश्रमों की व्यवस्था की गई है। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य ये अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन जीकर वेदों का अध्ययन करेंगे, यानी ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ये आता था। गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी होती थी और अंततः सब कुछ त्याग कर संन्यासी बन जाना होता था। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। प्राय स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था। अब अन्यत्र के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एटलस में ईरान ढूंढें। जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। उनकी शिक्षाओं का संकलन जिंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ से मिलता है। जिंद अवेस्ता की भाषा अथवा इसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। जरथुस्त्र का की मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन और सत्कार्य। हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता एवं सद्विचार प्रदान कीजिए जिनके जरिए हम शांति बना सकें। एक हजार से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। बाद में ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग भी आज के पारसियों के पूर्वज हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें इस तरह से यहाँ पर ये अध्याय जो हमारा अध्याय नंबर छः है ये हमारा समाप्त हो जाता है। और इसी सीरीज में हम आगे बढ़ेंगे और अगले जो इसके वीडियो सीरीज के अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग अध्याय नंबर सेवन इसका डिस्कस करेंगे। और साथ में आपका ज्योग्राफी का भी चल रहा है तो उसको भी आप लोग जरूर देखते रहें। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इसे जरूर लाइक करें। मिलते हैं इसी सीरीज के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।